Stock Market Leader में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मुकेश अंबानी के बारे में। इन्होंने यूएस sharemarket में धूम मचा दी है दोस्तों, और वो कंपनी खरीदने वाले हैं, तो उसके बारे में हम डिटेल में जानते हैं। वो ये तो इंडिया के रिचेस्ट पर्सन है अभी इंडिया में तो तहलका मचा ही सकते हैं। इन्होंने अभी आउट ऑफ कंट्री भी तहलका मचाना चालू कर दिया है दोस्तों। कंपनी का इतिहास काफ़ी पुराना है। अपने शुरुआती दिनों में कंपनी तेल पॉलिश का कारोबार करती थी, लेकिन 1955 में कंपनी लिपस्टिक कारोबार में उतरने का फैसला किया। बता दें, यह एक इंटरनेशनल ब्रांड है दोस्तों, एक इंटरनेशनल ब्रांड है जिसको ये खरीदने वाला है reliance. और वो कंपनी ने अभी बैंक करप्सी के लिए फाइल कर दिया था, उस वजह से ये अभी उसमें इंटरेस्टेड हो गए, तो वो शेयर भाग रहा है दोस्तों। और दो चार दिनों में ही वो हंड्रेड परसेंट तक जा चुका है दोस्तों, रिटर्न हंड्रेड परसेंट तक। reliance का नाम जोड़ते ही उस कंपनी के साथ वो कंपनी हंड्रेड परसेंट तक भाग चुकी है दोस्तों। दुनिया भर के शेयर बाजार इन दिनों भारी बिकवाली का सामना कर रहे हैं। अमेरिकी शेयर बाजार में तो कोहराम है। पिछले कुछ दिनों से US Market ब्लड बाथ से होकर गुजर रहा है। आपको पता ही है, सभी तरफ बिकवाली चल रही है, ब्लड बाथ हो रहा है। इस दौरान एक ऐसा शेयर है जिसमें आप निवेशकों को बम्पर रिटर्न दिए है दोस्तों। अमेरिका की कॉस्मेटिक कॉस्मेटिक कंपनी है दोस्तों, रेवलॉन इंक। ये रेवलॉन इंक का शेयर पिछले चार दिनों में रॉकेट की तरह भाग रहा है। इस शेयर का रिटर्न देखकर आप खुद हैरान रहे। इसका शेयर 3.73 यूएस डॉलर पे चल रहा था दोस्तों चार दिन पहले, और ये डायरेक्टली पूरा सेवन पॉइंट सेवन डॉलर के ऊपर जा चुका है अभी ये शेयर, और हंड्रेड परसेंट की रैली हो चुकी है इसमें, नाइन्टी वन परसेंट तक रैली हो चुकी है दोस्तों, अब देख सकते हो ये। और भारतीय रुपये में हिसाब करो तो टू हंड्रेड रुपीज़ पे ये चल रहा है। और बढ़ोतरी ये स्टॉक देख सकते हो, एक दिन में 92 परसेंट तक रिटर्न दे चुका है। The New York stock exchange के मुताबिक एक शेयर ट्रेडिंग सेशन में 91.2 परसेंट भाग चुका है दोस्तों। और 16 जून को 1.95 यूएस डॉलर पे था दोस्तों, one point one hundred and fifty two rupees में, इंडियन रुपीज़ में बंद हुआ था। और अगले ही दिन ये डायरेक्ट 3.73 डॉलर पे ये खुल चुका था, गैप अप ओपनिंग हो चुकी थी, 291 पे ओपन हुआ था दोस्तों ये शेयर। और अभी मुकेश अंबानी के बारे में बात करते हैं। मुकेश अंबानी की company Reliance Industries America company Revlon Inc का अधिग्रहण करने की योजना बना रही है। बता दें कि कॉस्मेटिक बनाने वाली अमेरिका दिग्गज कंपनी है दोस्तों, अगर ये दिवालिया होने की कगार पे आ चुकी है दोस्तों। रेवलॉन ने बैंक करप्सी के लिए फाइल किया है, तो इसके बाद इस खबर को रेवलॉन को खरीदने के लिए मुकेश अंबानी की reliance इंडस्ट्री ने दिलचस्पी दिखाई, तो तब इसके शेयर में लगातार भाग रहा है दोस्तों ये शेयर, और लगातार बड़े रिटर्न दे रहा है अपनी शेयर होल्डर को। आप देख सकते हो रेवलॉन इंक के बारे में जानते हैं, वह है Revlon long stock jump 32 percent. तो reliance इंडस्ट्री की न्यूज आती है ये शेयर 32 परसेंट दिन में कितना भी भाग रहा है दोस्तों, आप देख सकते हो। 13 जून से 22 जून तक ये शेयर 595 परसेंट की रिटर्न दे चुका है दोस्तों अभी तक।
और देख सकते हो एक ही दिन में ये 97 परसेंट तक भाग चुका है। पिछले वन मंथ में ये 97 परसेंट तक भाग चुका है। और मैक्सिमम देखिए शेयर 97 परसेंट डाउन है दोस्तों। 463 यूएस डॉलर पे था पहले ये शेयर और ये बिगिर की पेनी स्टॉक बन चुका है। और इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिए 39,000 करोड़ यूएस डॉलर दोस्तों। तो ये बहुत बड़ी कंपनी है दोस्तों 39,000 करोड़ यूएस डॉलर। ये इंडियन रुपीज नहीं है दोस्तों, तो यूएस डॉलर में है ये कंपनी। और देख सकते हो Revlon stock jump on Friday due to speculation that conglomerate Reliance Industries preparing to offer purchase the business. Revlon Inc का बिजनेस परचेज करने के लिए Reliance Industries उनके साथ कुछ करने वाली है, अभी कुछ चलेगी इनको निगोशिएशन, तो उसमें अभी ये शेयर भाग रहा है दोस्तों। और इन्होंने बैंकरप्सी के लिए फाइल कर दिया है, chapter 11 bankruptcy protection due to financial challenges. Financial challenges की वजह से बैंकरप्सी के लिए फाइल कर चुके हैं दोस्तों। और ये कंपनी 90 साल पुरानी है दोस्तों। कंपनी का इतिहास काफ़ी पुराना है। अपने शुरुआती दिनों में कंपनी नेल पॉलिश का कारोबार करती थी, लेकिन 1955 में कंपनी लिपस्टिक के कारोबार में उतरने का फैसला किया। बता दें कि यह एक इंटरनेशनल ब्रांड है। इस कंपनी का मालिकाना हक अरबपति उद्योग रॉन पेरेलमन के पास है। कोविड नाइन्टीन की वजह से इस कंपनी की सप्लाई चेन पर बुरा असर हुआ है दोस्तों। तो इस वजह से ये अपने फाइनेंशियल में बहुत ही प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। तो इस वजह से ये बैंकरप्सी फाइल कर चुकी है कंपनी। और लोग घर से निकलना बंद कर दिए तो इनका बिजनेस भी ठप हो गया था दोस्तों। और इनकी वस्तुओं की खपत भी कम हो चुकी थी, इससे कंपनी का रेवेन्यू बुरा असर पड़ा। अब जब सब कुछ धीरे धीरे सामान्य हो रहा है तब स्टार्टअप और नए ब्रांड ने पहले के मुकाबले इस सेगमेंट में प्रतियोगिता को बढ़ा दिया है, जिसकी पुरानी जगह बनाना आसान नहीं हो रहा है। अपने तक मार्च तिमाही तक 3.3 अरब डॉलर का कर्ज था और अभी बढ़ रहा है दोस्तों। इस वजह से उन्होंने बैंक करप्सी फाइल कर दी और ये कंपनी reliance एक्वायर कर सकता है। तो आप reliance पे भी फोकस कर सकते हो तो दोस्तों, आप reliance share पे फोकस कीजिए। आप वो रेवलॉन इंक को छोड़ दिए और reliance share आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर दीजिए। ये शेयर आपको लॉन्ग टर्म में अच्छी खासी वेल्थ बना के दे सकता है दोस्तों, क्योंकि reliance बहुत सारी कंपनी को एक्विजिशन कर रहा है दोस्तों। स्टार्टअप हो, ऐसी बैंक करप्सी वाली फाइल हो, बैंक करप्सी वाली कंपनी हो, अलग अलग कंपनियों को एक्वायर करके अपने अंडर ले रहा है दोस्तों। ये एक दिन बहुत बड़ी कंपनी बनने वाली है। जैसे ही ये कंपनी अपने डीमर्ज करके लिस्ट करेंगे तभी एशिया के नहीं पूरे वर्ल्ड के भी अमीर बन सकते हैं दोस्तों, वर्ल्ड्स रिचेस्ट पर्सन। तो इनके अंडर बहुत सारी कंपनी ऐड कर दी है दोस्तों इन्होंने ऑलरेडी, और भी एक्विजिशन चालू है। तो ये शेयर आगे जाके अच्छी खासी रिटर्न बना के दे सकता है। ये शेयर लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर दीजिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।